हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एनी एग्जाम में। गाइस, ये जीके के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पार्ट टू है, जो कि आपके CHANDIGARH HOUSING BOARD और CHANDIGARH HIGH COURT CLERK की जो वैकेंसीज निकली हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को इसी तरह के और वीडियोज़ के लिए, ताकि आपके जो दोनों एग्जाम है कोर्ट क्लर्क और हाउसिंग बोर्ड, इसकी प्रिपरेशन आप और अच्छे से और बेहतर से कर सकें। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं और देखते हैं ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जीके के, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये पार्ट टू है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है यहाँ पर वो है which planet named after the Roman god Zeus. तो इसमें इनमें से कौन सा प्लैनेट है जिसका नाम रोमन गॉड ज्यूस के नाम पर रखा गया है? तो वो है आपका जुपिटर। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। जुपिटर का जो नाम है वो रोमन गॉड ज्यूस के नाम पे रखा गया है, जुपिटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who is the first female airline pilot of India. First female का नाम बताना है जो कि एयरलाइन पायलट ऑफ इंडिया थी। First female pilot of India कौन थी? उसका नाम है आपके पास option number A Durga Banerjee. Option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। Durga Banerjee is the first female airline pilot of India, Durga Banerjee. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which one is the smallest state of Indian area, India area wise. ये तो सबको पता होगा इनमें से कौन सी स्टेट है जो आ, इंडिया की जो एयर इंडिया की जो कौन सबसे छोटी स्टेट कौन सी है एरिया वाइज, तो वो है गोवा। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। Goa is the smallest state of area wise. Next question पे आते हैं, who discover who directed the all India famous film Mother India. Mother India को किसने डायरेक्ट किया था? ठीक है ना, तो ये किया था किसने? महबूब खान ने। महबूब खान ने मदर इंडिया जो फिल्म थी उसको डायरेक्ट किया था। Who directed the all India famous film Mother India. Mother India को डायरेक्ट करने वाले कौन थे? महबूब खान। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who has what has been renamed as the Pragati Maidan metro station of New Delhi. यानी कि प्रगति मैदान जो मेट्रो स्टेशन था उसका नाम बदलकर एक नया नाम रख दिया गया है, तो उसका नाम क्या है? वो है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। तो ये आपके करंट अफेयर में पूछा जा सकता है। जो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन है दिल्ली में, उसका जो नाम बदलकर है वो क्या रख दिया गया है? सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन का नाम उसका वो रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which city is situated on the river Yamuna. Yamuna river पर कौन सी सिटी जो है वो सिचुएटेड है? तो जैसा कि आपको दिख रहा है वो है मथुरा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। मथुरा सिटी जो है वो यमुना नदी के किनारे स्थित है। कौन सी? मथुरा। आगे आता है हमारे पास Pong dam is situated on which of the following river. Pong dam कौन सी, इनमें से कौन सी रिवर पर सिचुएटेड है? Pong dam is situated on which of the following river, तो वह है ब्यास, यानी कि बी ई ए एस, और ब्यास नदी पर वो स्थित है। कौन सा? पोंग डैम। पोंग डैम कौन सी नदी पर है? वो है ब्यास नदी पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास Tehri dam is the highest dam in India in India in which state? Tehri dam कहाँ पर है? तो ये सबको पता है कि टिहरी डैम जो कि इंडिया का हाईएस्ट डैम है, सबसे ऊंचाई पर सबसे ऊंचाई वाला डैम है, वो कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड में इसका सही आंसर हो जाएगा। तो टिहरी डैम जो है वो उत्तराखंड में है और और पोंग डैम कौन सी नदी पर है? वो है ब्यास नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास where is the headquarter of the World Health Organization? World Health Organization यानी कि डब्ल्यू एच ओ का ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वो आप सबको पता है जिनेवा में है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, जिनेवा में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who was the last person to sign Indian constitution? Who was the last person? सबसे लास्ट पर्सन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये कि लास्ट पर्सन कौन थे जिन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पर साइन किए थे अपने। Who was the last person to sign Indian constitution? वो थे Feroz Gandhi. Feroz Gandhi was the last person who sign a sign Indian constitution, जिन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पर साइन किए थे वो लास्ट पर्सन थे कौन? Feroz Gandhi. Option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, on the bank of which river Surat city से सूरत, सूरत कौन सी नदी पर स्थित है? तो जैसे अभी मथुरा आया था, मथुरा यमुना नदी के किनारे स्थित है, और उसी तरह से सूरत, सूरत कौन सी नदी के किनारे स्थित है? वो है तापी, ठीक है ना। सूरत कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तापी नदी के किनारे सिटी जो सूरत है वो सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, there are how many pages in the Indian constitution? Very good question. There are how many pages, कितने पेजेस हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 232 पेजेस हैं। तो ध्यान रखेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कितने पेजेस हैं, 232 पेजेस हैं। और लास्ट जो थे जिन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर साइन किया था वो थे फिरोज गांधी। फिरोज गांधी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पर साइन करने वाले लास्ट थे और इसमें 232 पेजेस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what is the brightest planet of the solar system? हमारे सोलर सिस्टम का सबसे ब्राइटेस्ट प्लेनेट कौन सा है? वो है Venus. Venus is the brightest planet in our solar system. Next question पे आते हैं, operating operation Meghdoot is related to, Meghdoot किससे रिलेटेड है? Is related to, तो मेघदूत जो ऑपरेशन ऑपरेशन है वो रिलेटेड है सियाचिन से। सियाचिन से जो सियाचिन से जो ऑपरेशन मेघदूत जो रिलेटेड है वो है ऑपरेशन मेघदूत जो रिलेटेड है वो है सियाचिन से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, द्रोणाचार्य अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? तो द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है स्पोर्ट्स की फील्ड में। जैसा कि आपको पता है कि द्रोणाचार्य अवार्ड किसकी फील्ड में दिया जाता है? स्पोर्ट्स की फील्ड में दिया जाता है। और ये किसको दिया जाता है? ये दिया जाता है किसको? कोचेस को दिया जाता है, जो कोच होते हैं उनको दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, in which state Manas national park located? जैसा आपको पता है कि मानस नेशनल पार्क कहाँ है? वो है असम में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मानस नेशनल पार्क कहाँ पर है? असम में है। मानस नेशनल पार्क कहाँ पर है? असम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Palam air force base is located in which city? Palam air force, Palam air force जो बेस है एयरफोर्स का, पालम एयरफोर्स वो कौन सी सिटी में है? तो वो है दिल्ली में। पालम एयरफोर्स बेस जो है वो है दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। पालम एयरफोर्स फोर्स बे जो बेस एयरफोर्स बेस है वो कहाँ पर लोकेटेड है? दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, highest producer of bauxite. Bauxite का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर होता है? हाईएस्ट प्रोड्यूसर कौन है? वो है उड़ीसा। बॉक्साइट का जो हाईएस्ट प्रोड्यूसर है वो कौन सा स्टेट है? Odisha is the highest producer of bauxite.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। We found the music concept from which Veda हमें वेद के बारे आ, कौन से वेद से म्यूज़िक के बारे में पता लगता है? तो वो पता लगता है हमें सामवेद से। सामवेद से हमें किसके बारे में पता लगता है? म्यूज़िक के बारे में पता लगता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा सामवेद। सामवेद जो जो होता है उसे हमारे उसे हमें आ, किसके बारे में पता लगता है? म्यूज़िक के बारे में पता लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Firstly Indian India word use firstly India word use in which language India जो वर्ड था वो सबसे पहले कौन सी लैंग्वेज में यूज़ किया गया था? और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो इंडिया जो वर्ड था सबसे पहले वो यूज़ किया था ग्रीक लैंग्वेज में ऑप्शन नंबर सी तो firstly India word is use in which language वो था आपके पास option number C Greek language में इसको यूज़ किया था। एक बार फिर से हम एक क्विक रिकैप कर लेते हैं ताकि हमारा रिवीजन भी हो जाए और हम आराम से इसको याद भी कर सके। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन था हमारे पास आ, किस रोमन गॉड के नेम पर आ, किस प्लेनेट का नाम रोमन गॉड ज्यूस के नाम पर रखा गया है वो है Jupiter. Which is the first female airline pilot कौन थी ऑफ़ इंडिया की? वो थी हमारे पास कौन? Durga Durba Durba Banerjee. Question number third पे आते हैं स्मॉलेस्ट स्टेट एरिया वाइज वो है गोवा। मदर इंडिया किसने डायरेक्ट करी थी? ये डायरेक्ट करी थी कितनी? महबूब महबूब खान ने। मदर इंडिया जो फ़िल्म थी वो महबूब खान ने डायरेक्ट करी थी। वो has been renamed Pragati Maidan metro station ये सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रख दिया गया उसका नाम। Which state is situated on the river Yamuna वो है Mathura option number C. Pong dam कौन सी नदी के किनारे है? वो है ब्यास नदी के किनारे। टिहरी डैम जो कि इंडिया का हाईएस्ट डैम है वो कहाँ पर है? उत्तराखंड में। Which where is the headquarter of World Health Organization है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो जनेवा में है। Who was the first last person to sign on Indian constitution वो है Feroze Gandhi. On the bank of which river Surat city situated Surat कौन सी नदी के किनारे है? सो सूरत है तापी नदी के किनारे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कितने पेज हैं? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 232 पेजेस हैं। Which is the brightest planet of our solar system वो है वीनस। ऑपरेटिंग महदू ऑपरेशन महदू मेघदूत कौन किससे रिलेटेड है? वो सियाचिन से रिलेटेड है। द्रोणाचार्य अवार्ड स्पोर्ट्स की फ़ील्ड में दिया जाता है। In which state Manas national park Assam में है। पालम एयरफोर्स कहाँ पर है? वो दिल्ली एयरबेस कहाँ पर है? वो दिल्ली में है। और हाईएस्ट प्रोड्यूसर बॉक्साइड कौन है? वो उड़ीसा है। और view for the music concept वो कौन कहाँ से मिले? Music concept from which state वो है सामवेद। और firstly Indian word use in which language India जो वर्ड था वो कौन सी लैंग्वेज में यूज़ किया गया था? वो किया गया था ग्रीक लैंग्वेज में। तो गाइज ये थे आपके जीके के ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके upcoming exam Chandigarh high court और चंडी हाउसिंग बोर्ड की जो वैकेंसीज हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरह से हमारे साथ बने रहिए, हम आपके लिए मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश ये सब के मिनी मॉक टेस्ट भी लेके आएंगे और इनके क्वेश्चंस भी लेके आएंगे। तो अभी के लिए हम इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को इसी तरह के और वीडियो के लिए। Thank you, thank you very much.